नमस्कार दोस्तों, आज मुझसे किसी ने सवाल किया है कि लोग रिश्तों में धोखा क्यों देते हैं? लोग रिश्तों में धोखा क्यों देते हैं? सबसे पहले तो ये है कि क्या लोग सच में रिश्ता निभाना चाहते भी थे कि नहीं चाहते थे, या उनको कुछ और ही चाहिए था रिश्ते में? हम जो समझते हैं क्या हमेशा वो सही होता है? क्या हम किसी रिश्ते की शुरुआत करते हैं और जो इंसान दूसरा है वो जो बातें करता है क्या वो बिल्कुल सच होती हैं? रिश्ता, रिश्ते में धोखा दिया जाता है या रिश्ता अपने आप टूट जाता है और हम उसको नाम दे देते हैं धोखे का? रिश्ता अपने आप में बहुत ज़्यादा जटिल, कॉम्प्लिकेटेड चीज़ होती है। It's a complicated affair. क्यों कॉम्प्लिकेटेड होता है ये? ऐसा कॉम्प्लिकेटेड इसमें क्या है? रिश्ता ही तो है। नज़रें मिली, दिल धड़का, प्यार हो गया, बात ख़त्म। इतनी आसान होती है क्या प्यार? इतनी आसान होती है क्या बातें? असल में रिश्ते की जानकारी हमें कोई देता ही नहीं है। ये सब हम सीखते हैं उन जगहों से जहाँ पे पहले ही बता दिया जाता है कि इस कार्यक्रम में दिखाए गए सारे के सारे पात्र काल्पनिक हैं, ये कहानी ही काल्पनिक है। लेकिन हम इस चीज़ पे बहुत ज़्यादा तवज्जो नहीं देते। हमें लगता है काल्पनिक है तो क्या हुआ, होगी काल्पनिक। हम सोचते ही कहाँ हैं इतना। हम कहानी को देखते हैं, हम कहानी को देखते हैं और फिर धीरे-धीरे कहानी से खुद को रिलेट करना शुरू कर देते हैं। कहानी से रिलेट करते हैं, हमको लगता है कि अरे ये वाली सिचुएशन जो इस फिल्म में है, इस कहानी में है, ये तो मेरी ज़िंदगी में भी है। तो मुझे समझ नहीं आ रहा कि मुझे अपनी ज़िंदगी में क्या करना चाहिए। तो ऐसा करते हैं, ये जो कर रहे हैं जनाब, इनके हिसाब से देखो, जो इन्होंने किया उसके हिसाब से ये कामयाब हो गए अपने रिश्ते में, तो हमें भी ऐसा करना चाहिए। हम करेंगे, हम होंगे कामयाब एक दिन, ऐसे करते करते हो जाएँगे। <laughs> लेकिन क्या सच में, सच में ऐसा होता है क्या? नहीं होता सच में, क्योंकि हम सिर्फ आकर्षण की वजह से ही मजबूर हो जाते हैं रिश्तों को जोड़ने में, निभाने में। लेकिन निभते नहीं हैं। निभते क्यों नहीं हैं? Because the most important thing that you don't acknowledge, register कि अंडरस्टैंडिंग कहाँ है सर। अंडरस्टैंडिंग बहुत ज़रूरी होती है। अंडरस्टैंडिंग रिश्ते की जान होती है। अगर तुम दो लोग आपस में बैठ के बातें करते हो, शक्ल सूरत कोई ख़ास नहीं है, ठीक है, एवरेज लुकिंग है, ऐसा नहीं है क्योंकि पलट के देखेगा तुमको, लेकिन ऐसा है कि विचार मिलते हैं तुम्हारे, तुम दोनों की सोच बहुत मिलती है। तो ईमानदारी से बोल रहा हूँ मैं, ये रिश्ता कोई तोड़ नहीं सकता, क्योंकि रिश्ते जो होते हैं ना, दो किस्म के रिश्ते होते हैं। एक रिश्ते होते हैं जो कि आपको जन्म से मिले होते हैं, उनका तो आप कुछ नहीं कर सकते, वो तो आपके पिछले जन्मों के कर्म के कारण है। पाप करे होंगे तो आपके रिश्तेदार खराब मिलेंगे, अच्छे करे होंगे तो अच्छे मिलेंगे। लेकिन अगर गंदे रिश्तेदार भी मिलते हैं ना, तो उनके साथ गंदगी मत करिएगा, मैं बता रहा हूँ आपको ध्यान से। अगर प्यार जितना आपको गाली दें यार, सुनो सुनो और धन्यवाद बोलो उनको अपने दिल में कि चलो अच्छा हुआ, एक अकाउंट सेटल हो गया जो पुराने ज़माने में तुम करके आए थे गाली गलौज, अब वो ख़त्म हो गया। तुम कहीं फिर से शुरू मत कर लेना उसको गाली दे के कि तूने गाली दी, तू है कौन, तेरी ऐसी की तैसी, ये सब मत करना भाई, फंस जाओगे फालतू में। ये जो कार्मिक अकाउंट होता है ना, जिसको बोलते हैं कर्म खाता, फंस जाओगे इसमें। तुम्हें कोई गाली देता है ना, तो वो इंसान सबसे पहले खुद को परेशान करता है। क्या ऐसा हो सकता है कि कोई तुम्हारे ऊपर गुस्सा कर जाए शांत भाव में? ऐसा कभी नहीं हो सकता। क्या ऐसा हो सकता है कि आसमां में सूरज निकले और बिल्कुल रात हो जाए? ऐसा नहीं होता ना। ऐसा होता है कि आग लगे कहीं पे और रोशनी ना हो। गुस्सा आता ही तब है जब आपकी नसें कस जाती हैं, जब तनाव आ जाता है आपकी नसों में। आपने देखा होगा कि जब आप ऊंची आवाज़ में चिल्लाते हैं तो सामने वाले का बीपी बढ़ जाता है। आपकी आवाज़ जो पूरी तरीके से कसी हुई आवाज़, जिसको स्ट्रिक्ट वॉइस बोलते हैं, वो दूसरे का बीपी बढ़ा देने में सक्षम है। और फिर सोचते हो कि यार ये क्या कर दिया। पिटाई आप सिर्फ शरीर से नहीं करते हो, थप्पड़ चांटे मार के पिटाई वो नहीं होती है सिर्फ पिटाई, पिटाई शब्दों से भी होती है। और शब्दों की पिटाई जो होती है उसकी चोट बहुत दूर तक जाती है। शब्दों से जो चोट लगती है उसका इलाज बहुत मुश्किल से होता है, क्योंकि जो चोट शरीर पे लगी है उस पे आप दवाई लगा लेंगे, लेकिन जो दिल पे लगी है उसका कोई इलाज नहीं होता, वो रिश्तों को तोड़ देती है।
इसलिए रिश्ते जो होते हैं, आप जब भी बनाएंगे, क्योंकि अब तो ज़माना है लव मैरिजेस का, लोग लव बहुत शौक़ से करते हैं और एक एक वक्त में दो दो चार चार लोगों से करते हैं और इसमें सब इक्वल हैं। <laughs> अब इसमें लोग इक्वालिटी के हिसाब से करते हैं, कोई ऐसा नहीं कि लड़का है लड़की कम है लड़का कम है, सबको प्यार करना है और एक वक्त पे बहुतों से प्यार करना है। आम तौर पे ऐसा होता है, आप जानते हैं, सभी की बात नहीं कर रहा हूँ मैं। और ये जो सभी से प्यार करना होता है ना एक वक्त में, ये बहुत खतरनाक प्यार होता है। थोड़ा संयम रखो, अपने आप को काबू में रखो, क्योंकि ये जो प्यार है ना, सोच समझ के किया जाना चाहिए। कहते हैं प्यार तो दिल से होता है जी, और प्यार तो ज़ुकाम होता है, ज़ुकाम के जैसा हो जाता है तब पता चलता है, हो गया प्यार हो गया, ऐसा नहीं होता। होता तो है प्यार दिल से, लेकिन शुरुआत दिमाग से करनी चाहिए इसकी। और दिमाग इस चीज़ में नहीं लगाना कि मुझे इसके साथ रह के फ़ायदा क्या होगा, ये कितने पैसे वाला है या ये कितनी खूबसूरत है, ये सब मत सोचना, क्योंकि पैसे वाले के पैसे की कोई गारंटी नहीं है और खूबसूरत कोई हमेशा रहता नहीं है चमड़ी से। लेकिन विचारों की खूबसूरती बहुत गहरी होती है। इंसान की व्यावहारिक खूबसूरती को देख के अगर किसी से प्यार किया ना, तो दिल कभी तुम्हारा टूटेगा नहीं। सौ में से अस्सी टका, अस्सी परसेंट इस बात की बहुत संभावना है कि वो रिश्ता चलेगा और परेशान नहीं करेगा आपको। और जहां आपकी सोच विचार नहीं मिलती तो बस वहाँ पे तो आपको एडजस्टमेंट ही करना पड़ेगा। धोखा लोग देते नहीं हैं, मजबूर हो जाते हैं देने के लिए, क्योंकि बाद में महसूस होता है कि वो जो शुरू शुरू का मीठा सा दिखावा होता है ना, नाटक होता है, जब हम करते हैं शुरू शुरू में एक दूसरे से, अरे आप तो बड़े खूबसूरत हो, क्या आवाज़ है आपकी, ओ हो हो हो, मज़ा आ गया सुन के, बस दिल करता है सुनते ही जाएं सुनते ही जाएं। ये जो नाटक है ज़्यादा चलता नहीं है, सामने वाले को भी समझ आ जाता है। और जो जब किसी दिन आपको गुस्सा आएगा ना, वो सारा का सारा बराबर कर दोगे आप एक दिन में, सब निकाल दोगे, सामने वाले को सब पता चल जाएगा, अरे ये क्या हो गया, ऐसे कैसे, ये तो कुछ और कहता था, वो मेरी तारीफ, मेरी मेरी खूबसूरती की, मेरी झील सी नीली आंखें, मेरे गुलाबी गुलाबी, समझ ही गए होगे आप। <laughs> गुलाबी गुलाबी होंठ, झील सी नीली आंखें, ये सब बातें बेकार की होती हैं। गहरी तो बातें, गहरे तो विचार होने चाहिए। आंखों में क्या है, आंखों का काम है देखना और इंसान को देखना सिर्फ शरीर ही नहीं चाहिए, विचार भी चाहिए, दिल भी चाहिए इंसान का। दिल मतलब जज्बात, ये सब देखना आना चाहिए, तभी रिश्ते चलते हैं। नहीं तो रिश्ते या तो टूटते हैं या तोड़ दिए जाते हैं। आशा करते हैं कि आपको मेरी कही हुई बातें कुछ समझ में आई होंगी और विचार करेंगे आप इन पे। वैसे तो कोई बड़ी बात मैंने कही नहीं, आपको पता ही होगा ये सब बातें, लेकिन क्या होता है कि कभी-कभी दिमाग में पता होने के बावजूद भी हमारा दिमाग उन बारीक बातों पे नहीं जाता है। तो विचार करिएगा, अगर अच्छा लगा तो। धन्यवाद।